नमस्कार, स्वागत है आपका Ajit Anjum जी के प्लेटफॉर्म पर। मैं हूं नीलू व्यास। कल 17 सितंबर है, यानी कि मोदी जी का जन्मदिन और साथ में मोदी के 100 दिन पूरे हो रहे हैं, यानी कि modi3_0 का जो कार्यकाल है उसके पहले 100 दिन पूरे हो चुके हैं। अब 100 दिन पूरे होने के ठीक एक दिन पहले आज bjp ने अपना रिपोर्ट कार्ड निकाला और उसकी जवाब में कांग्रेस ने भी उसका भरपूर तरीके से पूरे डेटा आंकड़े के साथ जवाब दिया कि 100 दिन मोदी जी के कितने बदहाली के दिन थे, वो कांग्रेस ने भी बताया। अब सबसे पहले आते हैं कि मोदी जी ने अपने रिपोर्ट कार्ड में किन-किन चीजों का बखान किया है और उसके बाद आएंगे कि कांग्रेस ने क्या जवाब दिया। मोदी जी के 100 दिन के एजेंडे में क्या-क्या चीजें हैं। उन्होंने ये कहा है कि वन नेशन वन इलेक्शन, यानी कि एक देश एक चुनाव को हम इसी टेन्योर में लागू करेंगे। अब इसका उन्होंने अनाउंसमेंट किया तो वो उसका भी बखान कर रहे हैं। साथ में उन्होंने कहा कि हम सेंसस की एक्सरसाइज करेंगे जिसमें कि हम खुले मन से कास्ट का कॉलम जोड़ सकते हैं। इसको लेकर विचार मंथन चल रहा है। ये भी कई मीडिया आउटलेट्स ने कहा है कि ये भी उसमें 100 दिन के एजेंडे में दिखाया जा रहा है। जम्मू और कश्मीर को राज्य का दर्जा मिले और ये चुनाव के बाद जल्द होगा, ऐसी बातें समझ में आ रही हैं। infrastructure की अगर हम बात करें तो 3 लाख करोड़ रुपए का infrastructure मोदी सरकार ने अप्रूव किया है पहले 100 दिन में। उसमें से कई चीजें हैं। वाधवा जो वधावन पोर्ट है महाराष्ट्र में 76,200 करोड़ रुपए का, पीएम ग्राम सड़क योजना में 25,000 जो अनकनेक्टेड गांव थे, यानी कि जिन गांवों को कनेक्ट नहीं किया गया था उनको जोड़ा जाएगा, लगभग 49,000 करोड़, लगभग लगभग 50,000 करोड़ की लागत से। उसके बाद रोड्स और हाई स्पीड कॉरिडोर्स की बात की गई है कि उसको अप्रूवल मिला है 50,600 करोड़ रुपए की लागत के, जिसमें कि नई रेलवे लाइंस हैं, 3 एयरपोर्ट्स भी इस 100 दिन के एजेंडे में हैं, 3 मेट्रो प्रोजेक्ट्स हैं बैंगलोर, पुणे और थाने में। तो इन तमाम चीजों का 100 दिन में मोदी सरकार ने बखान किया है कि देखिए हमने ये ये infrastructure प्रोजेक्ट्स को हमने हरी झंडी दे दी है। इसके अलावा किसान फ्रेंडली इमेज बनाने की bjp कोशिश कर रही है और उसने कहा है कि 3 लाख करोड़ एडिशनल जो पीएम किसान सम्मान निधि थी वो 3 लाख करोड़ अभी तक हमने दिया था, अब 2 लाख करोड़ की और पीएम किसान सम्मान निधि देंगे। इसके अलावा 120% का प्रोक्योरमेंट अंडर एमएसपी होगा, यानी कि न्यूनतम समर्थन मूल्य के तहत 120% प्रोक्योरमेंट अनाज का होगा, जो यूपीए के समय में केवल चौंतीस तैंतीस प्रतिशत था। इस बात को bjp के लोग कह रहे हैं। उसके बाद जहां तक विदेश नीति का सवाल है तो उन्होंने कहा है कि विदेश नीति ऐसी जिसमें कि रीढ़ वाली सरकार नजर आती है। और उसमें क्या कहा है, उसमें यह कहा गया है कि देखिए मोदी जी ने पहले 100 दिन में रशिया का ट्रिप किया, यूक्रेन का ट्रिप किया, पहले प्रधानमंत्री जिन्होंने ऑस्ट्रेलिया, पोलैंड, ब्रूने ये सब की के विदेश दौरे किए हैं। ये सारे 100 दिन के उपलब्धियां बताई जा रही हैं। उसके अलावा जो तीन काले का, तीन कानून थे, जो क्रिमिनल लॉज थे, उनको टाइट किया गया है और जिससे कि विश्व का सबसे मॉडर्न क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम बनाया गया है, जिसमें कि जो जांच की अवधि है वो कट के कम हो गई है, जुडिशियल डिलेज हैं उनको कम किया गया है। ये सारी बातें उन्होंने कही हैं। और एक उपलब्धि और भी है जो मोदी सरकार ने गिनाई है कि जून 25 को संविधान हत्या दिवस मनाने का फैसला किया है। तो आप ये सोच लीजिए कि ये सरकार हत्या दिवस को मनाने की भी अपनी 100 दिन में एक उपलब्धि मान रही है। तो सवाल ये है कि 100 दिन में ही क्यों, अरे पहले ही कर देते, इसको 100 दिन की उपलब्धि में क्यों बता रहे हैं। उसके अलावा 11 लाख और लखपति दीदी को ऐड किया जाएगा, यानी कि जो लखपति, जो महिलाएं 1 लाख रुपए से ज्यादा सालाना कमाती थी, उनकी संख्या बढ़कर 11 लाख और लखपति दीदी को ऐड किया जाएगा। तो ये बड़े-बड़े कुछ मोटे-मोटे इस तरीके की एक रिपोर्ट जो सामने आ रही है कि देखिए ये मोदी सरकार की उपलब्धियां हैं पहले 100 दिन की, पहले 100 दिन की मोदी सरकार की उपलब्धियां हैं। इस रिपोर्ट को उन्होंने एक दिन पहले आज जारी किया है। अब इसके जवाब में कांग्रेस ने जो जवाब में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें आज सुप्रिया श्रीनेट ने उस प्रेस कॉन्फ्रेंस को किया और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने मोदी सरकार को उधेड़ कर रख दिया हर आधार पर, चाहे वो इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स हो, चाहे बेरोजगारी हो, चाहे विदेश नीति हो, चाहे आतंकी हमले हो, सबका खाका खोलकर आज रखा गया है सुप्रिया श्रीनेट द्वारा। और सुप्रिया श्रीनेट ने क्या कुछ कहा है, इस तरीके के आंकड़े उन्होंने दिए हैं कि ये 100 दिन का जो एजेंडा है मोदी जी का, तो इसमें 100 दिन में उन्होंने जो गिनाया 38 ट्रेन एक्सीडेंट्स हुए हैं, जिसमें कि 21 जाने गई हैं। और रेल मंत्री यानी कि जो रेल मंत्री हैं वो ये कहते हैं कि ये तो छोटी-मोटी घटनाएं होती रहती हैं, तो इसको लेकर उन्होंने चुटकी ली है। फिर जो मोदी सरकार का जो दूसरा रिपोर्ट कार्ड कि मोदी सरकार पहले 100 दिन में यू टर्न की सरकार रही है, ये यू टर्न जो उन्होंने दिखाया आंकड़ों और ग्राफिक्स के साथ, उस यू टर्न में ये कहा गया और मुख्य पॉइंट्स 5 पॉइंट्स हैं जिसमें ये कहा गया है कि एनपीएस की जगह अब यूपीएस ला रही है सरकार, यानी कि वो एक यू टर्न था। लैटरल एंट्री की बात की गई थी कि हम लैटरल एंट्री से भर्तियां करेंगे, उसका एडवर्टाइजमेंट निकाल गया, उसको वापस ले लिया गया, वो एक और यू टर्न था। ब्रॉडकास्ट बिल की बात कही गई थी, वो एक तीसरा यू टर्न। वक्फ बोर्ड चौथा, वक्फ बोर्ड बिल, वो चौथा यू टर्न था। इंडेक्सेशन बेनिफिट्स, उस पर भी यू टर्न लिया, यानी कि 100 दिन में कहां कहां पर मोदी सरकार ने यू टर्न लिया है उसको भी सुप्रिया श्रीनेट ने बताया है। अब मोदी सरकार फेल को लेके उन्होंने क्या कहा है कि मोदी सरकार में 100 दिन में 104 इंसिडेंट्स हुए हैं, 104 ऐसे घटनाएं हुई हैं जहां पर महिलाओं के साथ दुष्कर्म हुआ है और उसमें एक सौ विक्टिम्स हैं। ये वो ग्राफिक्स है, Modi failed 100 days, 104 incidents of crime against women, 157 victims. तो इसको लेकर ये कहा गया है। तीसरी जो एक चीज है कि मणिपुर पर बिल्कुल एक कंप्लीट चुप्पी मोदी जी की है। ये ग्राफिक्स है जिसमें कि मोदी जी पर्दे के पीछे नजर आ रहे हैं और बड़ा-बड़ा मणिपुर आगे लिखा हुआ है। तो इस तरीके के ग्राफिक्स से मणिपुर में चुप्पी, मणिपुर में मोदी जी का न जाना, ये भी 100 दिन की विफलताओं में कांग्रेस ने गिनाया है। उसके बाद आतंकी हमले किस तरीके से बढ़े हैं, टेरर अटैक्स इन इंडिया, और डेट वाइज उसका पूरा खाका है कि जून 2, जून 11, जून 12, जून 28 में बहुत लंबा है, पढ़ती जाऊंगी, सारे वो इंसिडेंट्स उन्होंने गिनाए हैं और जिसमें कि आखिरी डेट जो उन्होंने बताई है वो सितंबर 13 की है, जहां पर 2 जवान मारे गए थे और 2 किश्तवाड़ में घायल भी हुए थे। उसी तरीके से डेट वाइज है, अगस्त 14, अगस्त 24, 26, सितंबर 2, 3, 11, 13, 13 सितंबर, इस ग्राफिक्स में ये तमाम वो इंसिडेंट्स हैं टेरर अटैक्स के जहां पर आतंकी हमले हुए हैं। यानी कि जहां पर मोदी सरकार ये कह रही थी कि jammukashmir अब नॉर्मल हो गया है, तो किस तरीके से कहां-कहां, और ये तमाम वो जगह हैं, रियासी, डोडा, कठुआ और उसी तरीके से सारी वो जगह और डेट्स के साथ कि कहां-कहां पर आतंकी हमले हुए हैं। और अगर लास्ट में अगर आप देखें इस ग्राफिक्स को बड़ा-बड़ा करके, तो ये वो जगह है जो जहां पर उन्होंने बताया कि 26 आतंकी हमले हुए हैं, 21 जवान मारे गए हैं, 29 जवान घायल हुए हैं, 15 सिविलियंस की मौत हुई है और सैतालीस सिविलियंस घायल हुए हैं। ये वो ग्राफिक्स है जो कांग्रेस ने प्रिपेयर किया है, यानी कि मोदी सरकार का रिपोर्ट कार्ड मोदी जी ने या मोदी जी की bjp ने अच्छे से प्रिपेयर किया है, लेकिन कांग्रेस ने उसके जवाब में बाकायदा डेटा के साथ ये भी बताया कि किस तरीके से 100 दिनों में मोदी सरकार कहां-कहां विफल नजर आई है। अब इसके बाद आगे चलते हैं, infrastructure की बारी आती है तो infrastructure पर भी कांग्रेस ने पोल खोली है मोदी सरकार की। और infrastructure की अगर हम बात करें तो एक एक करके आपको गिनाते हैं। छत्रपति शिवाजी महाराज स्टैचू, ये उन्होंने कहा कि दिसंबर 4 को इनॉग्रेट हुआ था और 26 अगस्त 2024 को वो स्टैचू गिरकर टूट गया। हजार उसके रीजंस हैं। स्टैचू ऑफ यूनिटी गुजरात अक्टूबर 31 2018 में बना था और जून 29 को 2019 में उसमें लीकेज हो गई। उसके बाद चलिए सुदर्शन सेतु गुजरात 25 फरवरी 2024 में इनॉग्रेट हुआ और 24 जुलाई 2024 को उसमें गड्ढे और क्रैक्स नजर आ रहे थे। उसके बाद पार्लियामेंट बिल्डिंग वो आइकॉनिक तस्वीर जहाँ पर बाल्टी रखी हुई है, ये वो तस्वीर है पार्लियामेंट की जहाँ पर 28 मई को उसका इनॉग्रेशन हुआ था 2023 में, और 31 जुलाई की वो तस्वीरें हैं जहाँ पर पार्लियामेंट की छत टपक रही थी और अलग-अलग जगह वहाँ पर पानी भरा हुआ था। तो इसके अलावा और क्या मोदी जी की विफलताएँ हैं, अगले ग्राफिक्स पर आते हैं। ये देखिए, मोदी फेल्ड इन 100 डेज, और इसमें युवाओं से रिलेटेड जो इश्यूज हैं, नीट का paper leak, NEET PG exam cancelled, UGC NET paper leak, joint CSIR UGC NET cancelled, NCET paper leak, ये तमाम चीजों को बाकायदा दिखाया गया है और ये रिपोर्ट कार्ड है जहाँ तक युवाओं का सवाल है। तो महिलाएँ, युवा और जो infrastructure के प्रोजेक्ट्स हैं, इन सारे आतंकी हमले, इन सभी चीजों को लेकर डेटा वाइज एक आंकड़ा निकाला गया है। अब तो इस तरीके की डेटा निकालकर मोदी सरकार के बारे में कांग्रेस का ये कहना है कि किस तरीके से वो विफल रही है पहले 100 दिन में और ये एक इलेजिटिमेट सरकार है। इसके अलावा महँगाई की मार, टोल टैक्स कहां कहां बढ़ा है, 15% टोल टैक्स बढ़ गया है, सीएनजी के दाम बढ़ गए हैं, कमर्शियल एलपीजी के दाम बढ़े हैं, आटा का दाम बढ़ा है, दाल बढ़ी है उसकी दाम, दूध का दाम बढ़ा है और मोदी सरकार इस तरीके से महँगाई और बेरोजगारी को नहीं काबू में कर पाई। इसके बाद अर्थव्यवस्था पर आ जाइए। अर्थव्यवस्था एट स्टेक, उसमें उन्होंने कहा है कि रुपया इतना ज्यादा गिरा है कि उसको एक हिस्टोरिक ऐतिहासिक गिरावट रुपए में मानी जा रही है। फॉरेन इन्वेस्टमेंट डाउन बाय 43%, यानी कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट घटकर 43% घट गया है। अनएम्प्लॉयमेंट ब्रोक 8 मंथ्स रिकॉर्ड, यानी कि 100 दिन के अंदर ही पिछले 8 महीने का रिकॉर्ड बेरोजगारी ने तोड़ा है। ये भी एक रिपोर्ट कार्ड है। लद्दाख जो अगला इशू है जो आज कांग्रेस ने उठाया है कि लद्दाख के लोग आज सड़क पर हैं, स्टेटहुड की मांग कर रहे हैं, सिक्स शेड्यूल में उसको इंक्लूड करने की मांग रहे हैं और लद्दाख लद्दाख मांगे न्याय, उसको लेकर भी एक स्लाइड कांग्रेस ने प्रिपेयर की थी। तो ये सारी वो चीजें हैं जहाँ पर उन्होंने कहा कि उनको जवाब नहीं मिल रहे हैं। और उसके बाद अदानी और माधवीपुरी बुच की तस्वीर के साथ उन्होंने कहा कि लगातार पवन खेड़ा ने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर करके माधवीपुरी बुच के कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट और जिस तरीके का भ्रष्टाचार है उसको लेकर सवाल उठाया, लेकिन अभी भी मोदी सरकार चुप है। तो ये सारे सवाल उन्होंने किए हैं कि मोदी सरकार चुप क्यों है और क्यों इस तरीके की जो सफलता है वो मोदी सरकार दिखाने की कोशिश कर रही है, जहाँ पर सफलता नहीं बिल्कुल विफलता का रिपोर्ट कार्ड 100 दिन का उसको बताने की कोशिश की गई है। लेकिन अब जिस तेजी के साथ, जिस तीव्रता के साथ कांग्रेस ने इन विफलताओं को गिनाया है, तो जाहिर सी बात है कि Rahul Gandhi पर अटैक इससे बढ़ेगा, क्योंकि मोदी सरकार के पास इन चीजों का कोई जवाब नहीं है कि बेरोजगारी क्यों बढ़ी, महंगाई क्यों बढ़ी, आतंकी हमले क्यों हुए। तो जब उनके पास जवाब नहीं होता है तो वो क्या करते हैं? जवाब नहीं होना, होने का मतलब है कि सीधा Rahul Gandhi के ऊपर अटैक करो और ऐसी जगह अटैक करो जहां पर कांग्रेस भी चुप हो जाए। तो आज क्या हुआ, अमित मालविया का एक ट्वीट आपको दिखाते हैं और अमित मालविया ने उस ट्वीट में क्या लिखा है। अमित मालविया ने उस ट्वीट में, मैं पढ़ती हूं उस अमित मालविया के ट्वीट को, उसमें उन्होंने लिखा है कि Rahul Gandhi is back after his nth foreign trip. He left for London on 6 September and spent 10 days abroad before landing back on 16th. He had publicized events on 9 September, event at the University of Texas, an engagement with the Indian diaspora totaling up to 1.5 hours. And then on the 10th, including an event at the Georgetown University program with the Indian diaspora, a press meet and interaction with select US lawmakers, 3.5 hours all put together. यानी कि टोटल मिलाकर जो उनका पब्लिक इंटरैक्शन रहा है, जो पब्लिक डोमेन में आया है, वो साढ़े तीन घंटे का रहा है। तो उन्होंने मिलाकर बोला कि except for these five hours no one knows what leader of opposition was up to on foreign soil. यानी कि विदेशी जमीन पर Rahul Gandhi इन पांच घंटों के अलावा उन्होंने क्या किया किसी को कुछ पता नहीं है। Opposition was up to on foreign soil. For instance, where was he between 11th and 15th? 11 से 15 सितंबर के बीच में Rahul Gandhi कहाँ थे, उसको लेकर अमित मालविया ने सवाल खड़ा किया है। वो किसको मिले थे, क्या पर्पस था मिलने का और उस मीटिंग को किसने होस्ट किया था, ये सारे सवाल उन्होंने खड़े किए हैं। और ये बोलते हुए लास्ट में, these shady clandestine foreign trips raise several questions, particularly as news trickles in that he likely met foreign agencies and operators inimical to India's interest. वो बाद में ये लिखते हैं कि ये जो घालमेल वाली सीक्रेट मीटिंग्स विदेशी जमीन पर हो रही है और एक ऐसे समय में जहां पर खबर आ रही है कि वो फॉरेन एजेंसी से मिले हैं और ऐसी एजेंसी से जो भारत का अनहित चाहते हैं, जो भारत के खिलाफ है, तो 11 से 15 के बीच में Rahul Gandhi किन किन एक्टिविटीज में जुड़े हुए थे उसका डिस्क्लोजर होना चाहिए। ये अमित मालविया का ट्वीट है पूरा और आज अमित मालविया ने उसको किया है। इस ट्वीट को मैं दिखा रही हूँ, ये अमित मालविया का ट्वीट है, उस पर आप जाएंगे तो ये पूरा ट्वीट आपको मिल जाएगा। लेकिन ये जो हमला है ये सिर्फ एक एंगल से नहीं हो रहा है। आज तो गजब ही हो गया। आज।
संजय गायकवाड़ जो कि एकनाथ शिंदे कैंप के विधायक हैं और बुल्ढाना से वो विधायक हैं महाराष्ट्र के, उन्होंने तो बहुत ही गजब की बात कह डाली। अमित मालविया ही Rahul Gandhi पर प्रहार नहीं कर रहे हैं उनके विदेशी ट्रिप्स को लेकर। आज संजय गायकवाड़ ने ये कहा कि Rahul Gandhi ने जो आरक्षण पर बयान दिया था और उन्होंने ये कहा था कि हम तो आरक्षण चाहते ही नहीं हैं, उस बयान के लिए Rahul Gandhi की अगर कोई जीप काट कर लाएगा उसको मैं 11 लाख रुपए का इनाम दूँगा। जी हाँ, मैं संजय गायकवाड़ की बात कर रही हूँ। संजय गायकवाड़ बुल्ढाना से विधायक हैं और वो कई बार इस तरीके के विवादित उन्होंने बयान दिए हैं। अगर संजय गायकवाड़ की मैं बात करूँ तो ऐसा नहीं है कि ये पहली बार उन्होंने इस तरीके का बयान दिया है। पिछले दिनों भी उनका जो एक वायरल हुआ था वीडियो, आपको बस खाली याद दिलाना चाहती हूँ कि जिसमें एक पुलिस वाला संजय गायकवाड़ की गाड़ी साफ कर रहा था और बाद में उसने सफाई गायकवाड़ ने दी कि इस पुलिस वाले ने उल्टी कर दी थी और इस वजह से वो खुद ही कार धोने लगा। तो इस तरीके से उनका विवादित, वो हमेशा विवाद में घिरे रहे हैं। और फरवरी के महीने में गायकवाड़ ने दावा किया था कि उन्होंने साल उन्नीस सौ सतासी में टाइगर का शिकार किया था और उसके बाद उसके दांतों की माला बनाकर उसको गले में डाल लिया था और इसके तुरंत बाद राज्य वन विभाग ने कथित बाघ के दांत को फॉरेंसिक पहचान के लिए भेजा और गायकवाड़ के खिलाफ इस तरीके का मामला भी दर्ज किया था। तो कहने का मतलब यह है कि गायकवाड़ विवादित व्यक्ति हैं और Rahul Gandhi के खिलाफ वो इस तरीके का बयान दे रहे हैं। तो आप सोच सकते हैं कि किस तरीके का हमला लगातार Rahul Gandhi के ऊपर हो रहा है। इतना ही नहीं, रवनीत बिट्टू ने भी यही कहा था कि Rahul Gandhi देश के सबसे बड़े दुश्मन और आतंकवादी हैं। उसके बाद जो उन्होंने सिखों पर बोला था उसको लेकर भी उनके घर के सामने और सोनिया गांधी के घर के सामने विरोध प्रदर्शन हुआ और उसमें जो bjp के तीन बार के विधायक थे उन्होंने किस तरीके का बयान दिया कि अगर Rahul Gandhi सुधरेंगे नहीं तो उनका भी वही हश्र होगा जो उनकी दादी का हुआ था। तो जब 100 दिन का रिपोर्ट कार्ड में निकलता है, उसके जवाब में कांग्रेस विफलताओं का रिपोर्ट कार्ड सामने करती है, तो उस विफलता को जब bjp झेल नहीं पाती है तो सीधा-सीधा डायरेक्ट अटैक Rahul Gandhi पर होता है। अमित मालविया ने किया, संजय गायकवाड़ का मैंने आपको बताया कि किस तरीके से अब Rahul Gandhi के जीप को काट कर लाने पर इनाम की बात वो कर रहे हैं। तो अब आप ये देख सकते हैं कि जो मोदी सरकार का 100 दिन का रिपोर्ट कार्ड है उसमें कितनी असलियत है और जिस तरीके से फैक्ट्स को लाकर डेटा आंकड़ों के साथ कांग्रेस ने प्रेजेंट किया है उससे आपको समझ में आ जाएगा कि मोदी सरकार अब बिल्कुल एक ऐसी सरकार है जिसके पास कुछ नया बताने को नहीं है, ना ही उस तरीके का जोश उसमें नजर आता है जो पहले के रिपोर्ट कार्ड में नजर आता था। ऐसा क्यों है? ये जाहिर सी बात है कि मोदी जी की घटती लोकप्रियता, bjp से उबाऊ पन, एनडीए में कोई ताकत नहीं, इस तरीके से लोग शायद उसको देखने लगे हैं। और यही वजह है कि अब मोदी जी के 100 दिन का रिपोर्ट कार्ड भी इतना बड़ा मीडिया के लिए इवेंट नहीं बना है। लेकिन जिस तरीके से आंकड़ों के साथ कांग्रेस ने इसका जवाब दिया है, वो मोदी जी को और ज्यादा बेनकाब करके रख देता है कि 100 दिन में मोदी जी ने क्या किया, बल्कि वो एक विफल सरकार के रूप में नजर आ रही है। और उन विफलताओं का जब जवाब bjp के पास नहीं होता तो सीधा अटैक Rahul Gandhi पर कर दिया जाता है और उसके दो उदाहरण मैंने आपको दे दिए। अब इस वीडियो पर आपका क्या कहना है, इस पर फीडबैक दीजिएगा। बने रहिएगा आप मेरे साथ Ajit Anjum जी के प्लेटफॉर्म पर। Thank you.